Hello students, today I will explain you the science of class 6 lesson 9 the living organism and their surroundings. आज हम न्यू लेसन lesson 9 स्टडी करना स्टार्ट करेंगे और इसमें स्टूडेंट्स हम जितने भी जीवित जंतु हैं सभी को हम लिविंग ऑर्गेनिज्म कहते हैं और जिस वातावरण में रहते हैं उनके आसपास की जो भी वस्तुएँ होती हैं उन्हें हम सराउंडिंग कहेंगे। तो हम आज जीवित जीव और उसके आसपास का जो भी क्राइटेरिया होता है हम लोग उसको स्टडी करेंगे इस लेसन में। तो स्टार्ट करते हैं lesson. In the previous chapter we have read about the matter. इसके पहले के चैप्टर में हमने मैटर के बारे में पढ़ा। Anything that occupies space and has mass is known as matter. और वह कोई भी चीज़ जिसमें अपना वजन होता है, जगह घेरती है, उसे हम मैटर कहते हैं। कोई भी चीज़ जो जगह घेरे और जिसमें अपना भार हो। It include many living things. Matter में बहुत सारी जितने भी सजीव हैं वो सभी मैटर में आते हैं, जैसे birds, animals, insects, human, plants etcetera. क्योंकि स्टूडेंट्स ये सभी जगह भी घेरते हैं और इन सब में अपना भार भी होता है। एंड नॉन लिविंग थिंग्स और निर्जीव वस्तुएँ जैसे table, chair, pen, pencil, vehicles, buildings etcetera. तो ये सभी चीज़ें चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, जो हमें दिखाई देती हैं, जो जगह घेरती हैं, जिनमें थोड़ा भार भी होता है, उन सबको हम मैटर कहते हैं। अब हम देखते हैं students must to know. All the living things are often called living organism. जितने भी सजीव धरती के ऊपर हैं, जीवित चीज़ें धरती के ऊपर हैं, उन सभी चीज़ों को हम लिविंग ऑर्गेनिज्म कहते हैं। But do all the matters are living organism? क्या सभी मैटर्स होते हैं वो सजीव हैं? The living things and the non living things can be differentiated on the basis of many features और कैरेक्टरिस्टिक्स। सजीव और निर्जीव को हम उनके कुछ विशेषताओं के आधार पर हम उनको अलग-अलग करते हैं। जितने भी सजीव हैं, जितने भी निर्जीव हैं, हम उन्हें कैसे पहचानते हैं? उनकी कुछ विशेषताएं होती हैं, उनके कुछ विशेष गुण होते हैं, जिसके आधार पर हम ये कहते हैं कि ये सजीव चीज़ें हैं और ये निर्जीव चीज़ें हैं। A living organism can perform various functions. कोई भी सजीव बहुत सारे काम करता है, बहुत सारे फंक्शन वो करता है। लिव्स इन अ हैबिटेट, वह किसी वातावरण में या अपने घर के आसपास या अपने घर में रहता है। And have several characteristics features, और लिविंग ऑर्गेनिज्म में बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स होते हैं, उनके अपने विशेष गुण होते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये हेडिंग है स्टूडेंट्स। इसका हमें इस हेडिंग में ये पढ़ना है कि किसी सजीव में क्या-क्या गुण, क्या-क्या विशेषताएं होती हैं जो निर्जीवों में नहीं पाई जाती हैं। तो पहली विशेषता है ग्रोथ। पहला गुण है कि जितने भी सजीव हैं उनमें ग्रोथ होती है, वो बढ़ते हैं। You were a baby at the time you were born. जब आप पैदा हुए थे तो आप बहुत छोटे बच्चे थे। You were unable to walk and eat food. आप इतने छोटे थे कि आप खड़े नहीं हो सकते थे, टहल नहीं सकते थे, अपने आप से खाना नहीं खा सकते थे। Now as you have grown up to a child, और अब जब आप एक चाइल्ड के रूप में ग्रो कर गए हैं, बड़े हो गए हैं, आपकी बॉडी का ग्रोथ हो गया है, your height has increased, आपकी लंबाई भी बढ़ी हुई है, एंड you are stronger, और आप अब मजबूत भी हैं। You will be an adult after few years, कुछ सालों के बाद आप एक पूरे एडल्ट हो जाएंगे। And then become an old person, और फिर कुछ समय बाद, कुछ सालों बाद आप एक वृद्ध आदमी में चेंज हो जाएंगे, आपका शरीर बूढ़ा हो जाएगा। Similarly plants get, plants germinate from the seeds and become big plants or trees after a certain passage of time. ऐसे ही प्लांट्स भी बीज से ग्रो करते हैं और कुछ सालों बाद उनकी लंबाई बढ़ती है, बहुत सालों तक बढ़ते रहते हैं और एक समय आता है कि जब वो भी वृद्ध हो जाते हैं। All the living organism, plants, animals, insects and humans grow और डेवलप। तो जितने भी धरती के ऊपर सजीव हैं वो सभी उनकी ग्रोथ होती है और उनका डेवलपमेंट होता है। अगली हेडिंग है students, what causes the growth in living organism. क्या ऐसा होता है जो लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी ग्रो करती है? All the living things are made up of a very small unit called cell. जितने भी सजीव हैं उनका शरीर सबसे छोटी यूनिट जो होती है उनके शरीर की वो सेल होती है। पूरा शरीर हमारा सेल का बना होता है। A British scientist Robert Hooke discovered the cell in the year 1665। British scientist Robert Hooke ने सबसे पहले 1665 में सेल को डिस्कवर किया, सेल को देखा। A single cell divide, divides to form a number of cells. एक सेल डिवाइड करके पहले वो ग्रो करेगी, बड़ी होगी और उसके बाद डिवाइड करके दो सेलों में टूट जाती है। As the number of cells increases, और इस तरीके से जब सेल्स की संख्या बढ़ती जाती है, the organism grows, वह जीव बढ़ता है, उसकी लंबाई, उसका ग्रोथ होता है। Different types of living organism possess the cells of different shape and sizes which possess different functions. हमारी धरती के ऊपर बहुत सारे जीव हैं, इनका आकार, इनका साइज बहुत अलग-अलग होता है और इनकी सेल्स के भी शेप और साइज में बहुत ज़्यादा डिफरेंट होते हैं। ये सभी जीव अलग-अलग फंक्शन भी परफॉर्म करते हैं। तो इस तरीके से सेल तो हर जीवों में एक ही होती है, उसका स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर एक जैसा होता है, लेकिन शेप में, साइज में, इन सब में जैसे जीव अलग होते हैं वह और जीव के अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, उनका काम अलग-अलग होता है। तो हर जगह की सेल शेप और साइज में अलग-अलग होती है। The number of the cells further divide cell division into an organism and results in its growth.
तो इस तरीके से बॉडी की सेल्स लगातार सेल डिवीजन से डिवाइड होती रहती हैं और वह जीव ग्रोथ करता रहता है, उसकी ग्रोथ होती रहती है। Students now must to know second है इस पेज में, the gradual increase in the size and certain features of an organism due to the cell division process is termed as growth. तो किसी भी जीव की बॉडी जो ग्रो करती है उसका साइज़ बढ़ता है क्योंकि उसकी बॉडी के जो सेल्स हैं वो लगातार डिवाइड कर रहे हैं, तो इस टर्म को हम ग्रोथ कहते हैं। तो किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के, किसी भी सजीव की बॉडी की साइज़ में ग्रोथ होना, उसकी साइज़ का बढ़ना, उसे हम ग्रोथ कहते हैं। और ये क्यों होता है? क्योंकि उसकी बॉडी की सेल्स डिवाइड कर रही हैं। The duration of time for which a living organism lives is called its life span. तो कोई भी जीव जितने समय धरती पर जिंदा रहता है, जितने समय तक धरती के ऊपर रहता है, जो उसका लाइफ ड्यूरेशन होता है उसे ही हम लाइफ स्पैन कहते हैं। स्टूडेंट्स अब हम लोग पेज नंबर 115 पढ़ेंगे। All the living organism do not live forever. हर सजीव धरती के ऊपर हमेशा के लिए जिंदा नहीं रहता, वो धरती पर हमेशा नहीं रहता है। The duration of life of different living organism is different. अलग अलग सजीवा, सजीवों को जो जिंदा रहने का समय होता है धरती पर वो अलग अलग होता है। हर सजीव, हर जीव धरती पर अलग अलग तरीके से इनका जो पैटर्न होता है लाइफ स्पैन का वो बहुत डिफरेंट होता है। Human takes birth, pass through different stages, baby, child, adult, old, and die after completing all the stages of life, life span. हम अगर ह्यूमन बीइंग को ही देखें तो उसकी, हम ह्यूमन बींग्स का जन्म होता है, उसके बाद हम बहुत से अपने लाइफ स्टेजेस से, जैसे कि हम बेबी होते हैं, चाइल्ड होते हैं, फिर एडल्ट होते हैं, ओल्ड होते हैं और अंत में हम लोग, हम की हमारी डेथ हो जाती है। तो इस तरीके से हर जीव जन्म लेता है, डिफरेंट लाइफ स्टेजेस में जाता है और अंत में उसकी डेथ हो जाती है। Animals also grow and die after completing their life span. हर सजीव, हर जीव एक निश्चित समय बाद, अपने जन्म के एक निश्चित समय बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। Now fact file, tortoise has the longest life span. जो कछुआ होता है टार्टवाइज, ये सबसे ज़्यादा समय तक जीने वाला जीव है। Its average life span is 120 to 150 years और इसका जो लाइफ स्पैन होता है वो 120 से 150 साल होता है। The average life span of some living organism are given in table 9.1। इस नीचे के टेबल में कुछ सजीवों के जो लाइफ स्पैन है, जितनी देर वो जिंदा रहते हैं, उनका और एक्सप्लेनेशन दिया गया है। जैसे बैक्टीरिया है, ये 20 मिनट्स में इसकी लाइफ कंप्लीट हो जाती है। हाउस फ्लाई जो हमारे घरों की मक्खी होती है वो 10 से 30 डेज इसकी लाइफ स्पैन होती है। माउस, चूहे का जो जीवन अवधि होती है वो 2 से 3 साल होती है। डॉग, कुत्ते का 16 टू 18 ईयर्स, लायन का 20 टू 25 ईयर्स, एलिफेंट का 70 टू 90 ईयर्स और ह्यूमन बींग्स का 65 टू 80 ईयर्स लाइफ स्पैन होता है। तो लाइफ स्पैन मतलब स्टूडेंट्स वह सजीव कितने समय तक धरती के ऊपर जिंदा रहता है जन्म से मृत्यु के बीच में, उसे ही हम लाइफ स्पैन कहते हैं। स्टूडेंट्स, अगली हेडिंग हम लोग कल पढ़ेंगे। Thank you.